तो कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आप सब बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे और मैं भी बहुत ज़्यादा अच्छी हूँ। साथ में हम मिल करके पढ़ाई करते हैं रोज़, और आज हम एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के क्लासेस नहीं ले रहे हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग, जिसमें बड़ा ही इंपॉर्टेंट और एकदम इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है kidney failure, यानी कि renal failure. किडनी को हम क्या बोलते हैं? रीनल बोलते हैं। इसके स्ट्रक्चर्स को हम किस में पढ़ रहे हैं? एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी में हम पढ़ रहे हैं। आप बोलते हो कि एप्लीकेशन पर न्यू बैचेस नहीं है। जब मैंने आपको एक बार बता दिया कि आपको यहाँ पर यूट्यूब पर ही फ्री क्लासेस डेली मिलेंगे शाम के छः बजे या फिर छः के सात से बीच में क्लासेस आते हैं, फिर क्या दिक्कत है आपको? आपको अगर कोई भी दिक्कत होता है आप telegram ग्रुप पे मैसेज करते हैं, साथ ही आप व्हाट्सएप भी करते हो, लेकिन व्हाट्सएप पे जो आपको आंसर देना है वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि बहुत सारा काम है, टाइम बहुत ज़्यादा कम होता है। मुझे भी पढ़ना है, आपको भी पढ़ना है, मुझे पढ़ाना भी है। तो मैं टीचर भी हूँ, स्टूडेंट भी हूँ, इसमें कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। आप देख रहे हैं कि मेरी एज उतनी भी नहीं है कि मैं एकदम से बैठ जाऊँ और सिर्फ पढ़ाती रहूँ। मैं पढ़ूंगी भी और साथ में आपको पढ़ाऊंगी भी, ठीक है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं kidney failure, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। और इसमें किस में आता है? ये मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग में आता है। जो नर्सिंग के छात्र हैं, जो norcet की तैयारी करने वाले हैं, या फिर जो भी नर्सिंग के छात्र हैं, gnm है और उनको कॉम्पिटिशन एग्जाम्स की प्रिपरेशन करनी है, या फिर फर्स्ट ईयर में है, सेकेंड ईयर में है, थर्ड ईयर में है, या फिर आप प्राइवेट में सिर्फ प्रैक्टिस कर रहे हैं, आपको ये जो चीज़ें हैं जो मैं आपको अभी बताऊंगी वो जानना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ में जो लोग मेडिकल फील्ड से नहीं भी है लेकिन किडनी फेल हो जाती है, किडनी आपके पास तो है ना, अब जब किडनी में कुछ ना कुछ दिक्कत होता है तो क्या दिक्कत हो जाता है आपको जानना चाहिए। अब जब हम सबके पास ये नॉलेज होगा तभी हम सही टाइम पर सही एक्शन ले पाएंगे, क्योंकि सही एक्शन लेने से आप किसी की जान बचा सकते हैं, आप खुद की भी जान बचा सकते हैं। नॉलेज होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए बोलते हैं ना knowledge is the power, knowledge is the weapon. आपका हथियार है ये, आपका हथियार है ये। तो आपको क्या करना है, आपको नॉलेज लेना है, रील्स को स्क्रॉल नहीं करना है। रील्स देखने का मन करता है तो आप देख लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन टाइम पे आप पढ़ा भी कीजिए। सिर्फ आपके पास कितने होते हैं, बारह घंटे, मैं मान के चलती हूँ कि बारह घंटे होते हैं, जिसमें से आपको खुद का काम भी करना है, पढ़ना भी है और अच्छे तरीके से आपको पढ़ना है। माँ बाप का आपको नाम रोशन करना है, क्योंकि ये जो लाइफ है ये सिर्फ एक बार मिला है। क्या पता आप अगले जन्म में कुछ और चीज़ बन जाओ, फिर उस टाइम में आप ह्यूमन ना बनो, आदमी ना बनो, जैसा अभी है आपके पास, जैसा लाइफस्टाइल है या फिर जैसे भी कंडीशन में आप हैं, हो सकता है कि आपकी कंडीशन थोड़ी सी ख़राब हो, लेकिन आपके हाथों में वो दम है कि आप अपनी कंडीशन को ठीक कर सकते हैं। ये सबके पास होता है, जो सही टाइम पे एक्शन लेते हैं वो अपने लाइफ को बदल देते हैं। तो आज के लेक्चर में हम क्या डिस्कस करेंगे? आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे renal failure. किडनी को हम मेडिकल टर्म में क्या बोलते हैं? रीनल बोलते हैं। किडनी के स्ट्रक्चर और फंक्शन को हम किस में पढ़ते हैं? एनाटॉमी और फिजियोलॉजी में पढ़ते हैं, जो कि मैं आपको बताते रहती हूँ। और किडनी का स्ट्रक्चर और फंक्शन हमने पढ़ा था, अभी उसका जो लेक्चर है वो अभी चल रहा है। मैंने आपको बताया था 22 से 25 आपको लेक्चर लगेंगे उसके अच्छे से एनाटॉमी और फिजियोलॉजी को पढ़ने में, क्योंकि हम एकदम बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं और फिर एकदम हाई लेवल पे जा रहे हैं। अब यहाँ पे हम साथ साथ ही क्या कर रहे हैं, उसके डिजीज को पढ़ रहे हैं। कोई ऑर्गन है, कोई स्ट्रक्चर है, उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स आ गए, उस सबको हम साथ में पढ़ रहे हैं। तो kidney failure क्या होता है? जब आप किसी को सुनते हैं, मतलब किसी किसी आदमी को ऐसा होता है कि बिल्कुल ठीक ठाक था, बॉडी में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम था, लेकिन अचानक से उसका किडनी फेल हो गया। अब सबके दिमाग में ये आता है कि किडनी अचानक से फेल कैसे हो गया। बड़ा ही मजबूत ऑर्गन है, बहुत ज़्यादा आपको सपोर्ट करता है। बॉडी में कुछ भी गड़बड़ हो जाए, सबसे स्ट्रॉन्ग क्या होता है? लीवर और किडनी। ये आपको बहुत अच्छे तरीके से आपकी बॉडी को सपोर्ट देता है, मतलब आपके लाइफ को चलाने में इन दोनों ऑर्गन्स का बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान है। ऐसे तो बॉडी में हर चीज़ इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपके बॉडी में किडनी और लीवर ऐसा ऑर्गन है जो कि बहुत ही जल्दी ठीक हो जाता है अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम हो तो, और सही टाइम पे आप एक्शन ले तो। जब तक पूरा गड़बड़ी इसमें ना हो तब तक आपकी बॉडी में लगभग लगभग चीज़ें ठीक करके रखता है ये। लेकिन आप सुनते हैं कि अचानक से किसी के बॉडी में किडनी फेल हो गया है। अब कैसे फेल हो गया? सब लोग एकदम अचंभा हो जाते हैं, अचंभित हो जाते हैं कि अचानक से कैसे फेल हो गया। कभी-कभी ऐसा होता है कि बहुत लोगों को बहुत टाइम से प्रॉब्लम है किडनी में, तब जा कर के किडनी फेल हुआ है, तो हम मान सकते हैं कि हाँ उसके किडनी में तो प्रॉब्लम था ही। लेकिन अचानक से कुछ दिक्कत किडनी में नहीं था, किडनी तो बिल्कुल ठीक था, उसको तो कुछ और प्रॉब्लम था, अचानक से किडनी फेल कैसे हो गया? अब उसी को हम क्या बोलते हैं? उसी को हम बोलते हैं एक्यूट। अगर अचानक से किडनी फेल हो जाए उसको हम क्या बोलेंगे? उसको हम बोलेंगे acute kidney failure या फिर acute renal failure. ठीक है, अगर बहुत लंबे टाइम से आपकी बॉडी में प्रॉब्लम है और तब जा करके आपका किडनी फेल होने, होने लगा है या फिर हो गया है, तब हम उसको क्या बोलेंगे? क्रॉनिक kidney failure. मतलब दोनों में फर्क है। किडनी फेल होने का मतलब क्या है पहले हम इसको तो समझ ले। किडनी फेल होने का मतलब ये है कि आपकी किडनी काम करना बंद कर देती है। किडनी क्या करती है? किडनी आपकी बॉडी से, आपके ब्लड से बहुत ही गंदगी को वो साफ करती है। जैसे कि आपके ब्लड में होता है यूरिया, क्रिएटिनिन, साथ में नाइट्रोजनस वेस्टेज होते हैं जो कि आपके ब्लड में से वो छानती है और यूरिन के माध्यम से आपके बॉडी से वो जो गंदगी है वो फिर बाहर निकलता है। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होता है, किडनी हो गई बीमार। अब जब ये बीमार हो गई है तो ये उस गंदगी को साफ नहीं कर पा रही है, जिसकी वजह से आपके स्किन में डैमेज आपको दिखने लगता है, स्किन में आपको एलर्जी हो सकती है, ब्लड में आपकी गंदगी मौजूद रहने से आपके सभी ऑर्गन डिस्टर्ब हो सकते हैं। तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं kidney failure. और किडनी फेल जब होता है तो उस टाइम में अचानक से वो हो सकता है या फिर कुछ टाइम के बाद कुछ प्रॉब्लम्स है उसमें, कुछ डिजीज है उसमें और बहुत लंबे टाइम से आपकी बॉडी में दिक्कत है, तब जा करके आपकी किडनी फेल हो सकती है। तो दोनों कंडीशन होते हैं। तो जो अचानक से है इसको हम आज पढ़ेंगे। आज के लेक्चर में हम क्या डिस्कस करेंगे, देखिए जब हम पढ़ने बैठे हैं तो एक एक चीज को हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। अचानक से किडनी फेल हो गई यानी कि acute renal failure, short form में हम क्या बोलेंगे, ए आर एफ, ठीक है। तो अचानक से जब किडनी फेल होती है, ये एक बहुत ही लंबा टॉपिक है, क्यों हो जाता है, किस लिए हो जाता है, क्या क्या प्रॉब्लम होते हैं, हम ऐसी गलती क्या करते हैं जिसकी वजह से ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है। तो आज के लेक्चर में जो हम acute renal failure पढ़ने वाले हैं, यानी कि अचानक से आपकी किडनी फेल हो जाती है, किसी व्यक्ति की किडनी फेल हो जाती है, आपके पास कोई पेशेंट आया है, उसके बॉडी में कुछ और दिक्कत है लेकिन उसका किडनी फेल हो गया है, कैसे हो गया है, अब उन सबको हम एकदम जड़ से जानेंगे कैसे हो जाता है अचानक से किडनी फेल। तो उसके कारण को हम पढ़ेंगे, उसको हम क्या बोलते हैं मेडिकल टर्म में, ईटियोलॉजी बोलते हैं। या फिर आप यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं कॉजेज। देखिए कॉजेज भी आप लिख करके मेडिकल के जो भी पेपर्स होते हैं या फिर जो भी आपके एग्जाम होंगे, आपके फर्स्ट ईयर का एग्जाम होगा, सेकेंड ईयर का होगा, थर्ड का होगा, फोर्थ का होगा, जो भी होगा, आप कॉजेज भी लिख सकते हैं। लेकिन आप मेडिकल लाइन से हैं तो आप अगर ईटियोलॉजी को लिखते हैं तो वो थोड़ा सा ज़्यादा स्टैंडर्ड लगता है। तो कहीं भी रिपोर्ट पे या फिर कहीं भी किताब में आपको मिले ईटियोलॉजी, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कारण, किस कारण की वजह से वो रोग किसी व्यक्ति को हो गया है, किस कारण की वजह से किसी रोग का बॉडी में होना जो होता है वो क्या होता है, किस कारण की वजह से ये रोग है वो कैसे फैल गया है, ये रोग आपके ऑर्गन तक कैसे आ गया है, तो कारण क्या है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, ईटियोलॉजी। साथ में ऐसी क्या-क्या आप गलतियां करते हैं या फिर क्या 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 चांसेस है, क्या आप करेंगे जिसकी वजह से आपके बॉडी में वो रोग हो जाएगा, उसको हम बोलते हैं रिस्क फैक्टर। अब साथ में अगर अचानक से किडनी फेल हुआ है तो वो उसका फेज क्या है, क्या अचानक से फेल होता है तो कुछ एक घंटे में हो जाता है, क्या कुछ एक महीने में होता है किडनी फेल अचानक से, या फिर कुछ एक हफ्ते में हो जाता है। तो ये क्या है, ये टाइम है, ये फेज है, उसी को हम बोलेंगे फेजेस। अब साथ में अगर किडनी फेल होने वाली हो अचानक से तो क्या-क्या लक्षण आपकी बॉडी में दिखाई देगा, क्योंकि आपका जो बॉडी है वो एक तरह से आपको कभी ना कभी इंडिकेट करता है। आपके बॉडी में अगर कुछ भी दिक्कत है तो आपको इंडिकेशन मिलता है। आपका बॉडी बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट है, बड़ा स्मार्ट है, तो आपको इंडिकेशन मिलेगा। आपको इंडिकेशन मतलब आपको लक्षण बॉडी में दिखाई देगा, आपका बॉडी बताएगा कि देखो आपके बॉडी में ये प्रॉब्लम है, आपकी बॉडी में कुछ ना कुछ चीज़ें डिस्टर्ब होने लगेंगी। आपका सिक्स सेंस जो है आपको बोलेगा कि देखो आपकी बॉडी में कुछ ना कुछ गड़बड़ है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, लक्षण को क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस बोल सकते हैं या फिर आप इसको सिम्टम्स भी बोल सकते हैं। मैं आपको बोलूँगी कि अगर आप एग्जाम्स का, अ, दे रहे हैं आंसर, एग्जाम्स हैं आपके और आप आंसर देते हैं तो आप यहाँ पे क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस ही लिखें, ताकि इसका मतलब होता है कि आप मेडिकल टर्म्स को यूज़ कर रहे हैं। टीचर आपको बोलेगा, आपको टीचर चेक नहीं करता आपका कॉपी, आपका कॉपी चेक होता है, डॉक्टर्स चेक करते हैं। अगर आप नर्सिंग के छात्र हैं तो आपका कॉपी डॉक्टर्स चेक करते हैं, जो कि पीएचडी कर रखे हैं, जो कि एमएससी कर रखे हैं, फिर msc nursing जो कर रखे हैं, उनका जो लेवल होता है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। तो आपको क्या लिखना है, आपको लिखना है क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस, ठीक है, या फिर आप उसको सिम्टम्स में भी लिख सकते हैं, लेकिन आप क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन लिखें ताकि ज़्यादा फायदेमंद होगा, उनको लगेगा कि हाँ आपने पढ़ा है, मैंने आपको कुछ तो पढ़ाया है, ठीक है, ताकि आपको भी, भी बाद में सेटिस्फैक्शन हो कि हाँ मैंने कुछ तो पढ़ा है अलका मैम से, ठीक है। तो यहाँ पे उसके बाद हम पढ़ेंगे डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन। इसका मतलब है कि अचानक से अगर किडनी फेल हो रही है तो आप कैसे पता लगाएंगे कि अचानक से किडनी फेल कैसे हो रही है, उसको हम क्या बोलेंगे, डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन बोलेंगे। साथ में आप जब दवाइयाँ देते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं, हम उसको बोलते हैं मैनेजमेंट, क्योंकि आप दवाइयों का मैनेजमेंट करते हैं, आप पेशेंट के हिसाब से दवाई कैसे कब क्यों देना चाहिए आप इसको तय करते हैं। एक व्यक्ति का किडनी अचानक से फेल हो रहा है और दूसरे व्यक्ति का भी किडनी अचानक से फेल हो रहा है, दोनों को हम सेम मेडिसिन बहुत ही कम दे सकते हैं क्योंकि दोनों में जो लक्षण है वो अलग-अलग आएंगे। इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आपको दोनों को सेम दवा देना है, इंपॉर्टेंट ये है कि आपको दोनों के लक्षण को देखना है। अगर हमारे पास दो पेशेंट आया है, दोनों के लक्षण अलग-अलग होंगे, उसके हिसाब से हम मेडिसिन देंगे। kidney failure में कुछ मेडिसिन सिमिलर हो सकते हैं, दोनों को एक ही आप मेडिसिन दे सकते हैं, लेकिन लक्षण के आधार पर भी मेडिसिन चेंज हो जाता है, तो आपको याद रखना है बहुत अच्छे से। तो डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन देंगे और हम मैनेजमेंट हम देखेंगे। मतलब यहाँ पे हमें छह चीजें पढ़नी है बहुत ही अच्छे तरीके से। समय आपके पास बहुत ही कम है क्योंकि आपका जो जीवन है वो फिर अब बस पास हो रहा है। आप अगले साल, अगले साल और उसके अगले साल बर्थडे को मनाते हैं, लेकिन आपका उम्र अभी कम हो रहा है, तो सेलिब्रेट कीजिए, लेकिन उसके बाद आप ये भी यहाँ पे बैठा करके रखिए कि समय आपके पास बहुत ही ज़्यादा कम है, बहुत ज़्यादा कम है। लाइफ में कुछ बहुत ही बड़ा करना है तो समय बहुत ज़्यादा कम है। तो छह चीज़ें हम पढ़ेंगे, ठीक है।
छह चीजें हम पढ़ेंगे। अब ये जो किडनी होती है ये कुछ इस टाइप की होती है, मैंने आपको बताया था किडनी के अंदर क्या-क्या स्ट्रक्चर्स होते हैं। इसको हम जब हम कट करते हैं किडनी को तो ऐसे स्ट्रक्चर्स हमें देखने को मिलते हैं। किडनी कहाँ पे होती है? किडनी आपके यहाँ पे देखिए, रिब्स के नीचे है ना यहाँ पे, तो किडनी यहाँ पे होती है, ठीक है, यहाँ पे होती है, ठीक। तो मैंने आपको बताया था किडनी के पास क्या होता है, किडनी के पास एक पाइप लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम बोलते हैं यूरेटर, और उसी से फिर पेशाब छन करके आपकी ब्लैडर में इकट्ठा होता है और फिर आपके पेशाब का रास्ता जिसको हम बोलते हैं यूरेथ्रा, वहां से फिर पास होता है। तो आपको क्या बोलना है, पेशाब को आपको यूरिन बोलना है, क्योंकि मैंने आपको सिखाया है यूरिन बोलना है। बहुत से लोग ये बोलते हैं कि अलका मैम आप अपने नाम के बगल में ठाकुर क्यों लगाते हैं? मैंने अपना नाम नहीं रखा है, मेरे माता और पिता ने मेरा नाम रखा है, तो ये मेरे डॉक्यूमेंट पे है और मुझे अच्छा लगता है क्योंकि ये मेरे माँ बाप के द्वारा दिया गया नाम है, ठीक है। तो इसमें मेरी कोई गलती नहीं है और मैं किसी को भी कोई भी जाति के आधार पर कुछ भी नहीं बोल रही हूँ, मैं कभी भी किसी को नहीं बोलती हूँ, ठीक है। तो आप सब ये चीज़ को बिल्कुल भी दिमाग में एकदम से आप comment करते हैं कि आप ठाकुर लगा रहे हैं, आप ये कर रहे हैं। और जो मैंने एक लेक्चर लिया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि स्पर्म कैसे बनता है, वो जो टॉपिक है वो नर्सिंग का टॉपिक है और उस टाइम में एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी को मैंने आपको समझाया था कि जो स्पर्म है वो कैसे बनते हैं, और जो भी मैंने बताया था वो नर्सिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। एक एक चीज़ उसमें से एक भी चीज़ ऐसा नहीं है जो कि मैं अपने मन से बताई हूँ या फिर मैं किसी भी तरह आपको शो ऑफ कर रही हूँ या मैं किसी भी तरीके से कुछ आ, कुछ अजीब टाइप से मैं बोल रही हूँ, नहीं, मैंने आपको टू द पॉइंट बताया, जैसे कि आपको एग्जाम में क्या-क्या सवाल पूछे जा सकते हैं। कंपटीशन का जो भी किताब आता है आप जब उसको उठाएंगे तो और आप मेरे लेक्चर से उसको मिलाइए, वहाँ पे जो भी सवाल है वो मेरे लेक्चर से बाहर नहीं होंगे, जितना मैंने बताया है वो सारे सवाल आते हैं। तो इसमें आपको ज़्यादा समस्या नहीं होनी चाहिए। कुछ लोगों को समस्या है जो कि मुझे बहुत ज़्यादा दुख होता है कि आप ऐसा कैसे बोल सकते हैं, आपको नहीं बोलना चाहिए, ठीक है। हम लोगों को भी हर्ट होता है, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा वो सारी चीज़ें, वो सारे कमेंट्स, लेकिन मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अब comment करने से पहले थोड़ा सा आप सोचेंगे, क्योंकि हमें हर्ट होता है, हमें तकलीफ पहुँचती है, क्योंकि मैं बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही प्यार से आपको मैं बताती हूँ और मैंने कुछ भी एक्स्ट्रा आपको बताया नहीं है, मैंने सिलेबस के हिसाब से ही बताया, आउट ऑफ सिलेबस मैंने कुछ भी नहीं बताया है। मेरे जितने भी lectures हैं वो लगभग लगभग सिलेबस के हिसाब से ही है, ठीक है। चलिए, तो acute renal failure आज हम पढ़ेंगे। उसमें जो हम कारण पढ़ते हैं क्यों हो जाता है ये, इसके तीन कारण हैं। सबसे पहला क्या है, pre renal failure, intra renal failure और पोस्ट रीनल फेलियर। क्या क्या चीज़ है ये, ये नाम आपको समझ में आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है?
समझ में आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है? देखिए यहाँ पे क्या है, ईटियोलॉजी मतलब जब अचानक से किडनी फेल होता है तो क्यों हो जाता है। अब क्यों होता है, देखिए प्री रीनल फेलियर मतलब आपके किडनी में दिक्कत नहीं है, किडनी में जो ब्लड है वो जाना चाहिए लेकिन वो नहीं जा रहा है, मतलब आपके किडनी में जाने से पहले ब्लड में कुछ हो गया, उसको कुछ प्रॉब्लम है, नसों में कुछ हो गया, तो उसको हम बोलेंगे प्री रीनल फेलियर। ठीक है, प्री मतलब पहले और रीनल मतलब किडनी और फेलियर मतलब फेल हो जाना। किडनी के पहले जो भी ऑर्गन है, जो भी चीज़ें हैं वो काम नहीं कर रही है। उसके बाद है इंट्रा रीनल फेलियर। अब इंट्रा का मतलब होता है किडनी के अंदर प्रॉब्लम है, किडनी है उसके अंदर दिक्कत है, तब जाकर के आपका जो किडनी है वो फिर फेल हो गया है। अब है पोस्ट रीनल फेलियर, मतलब किडनी में दिक्कत नहीं है, किडनी के बाहर जो पाइप लगा हुआ है जिसको हम बोलते हैं यूरेटर और जिसको हम बोलते हैं ब्लैडर, उसमें दिक्कत है जिसकी वजह से आपकी किडनी फेल हो गई है, किसी कारणवश फेल हो जाती है। तो क्या हो जाता है, सबसे पहला हम देखेंगे प्री रीनल फेलियर, मतलब किडनी में कोई भी दिक्कत नहीं है लेकिन किडनी से पहले वाले ऑर्गन्स में, आपके ब्लड में किडनी तक ब्लड शायद नहीं पहुंच पा रही हो। क्या हो गया बॉडी में, किडनी में दिक्कत नहीं है लेकिन अचानक से बॉडी में कुछ हो रहा है जिसकी वजह से किडनी फेल हो गई। तो क्या हो जाता है, 60 से 70% ऐसे केसेस हैं, मतलब अचानक से जो किडनी फेल होता है लोगों का, 60 से 70% ऐसे लोग हैं जिनको अचानक से किडनी फेल हो गया है, उनके किडनी में कोई दिक्कत नहीं होता है। उनको क्या दिक्कत होता है, उनको दिक्कत होता है हाइपोपरफ्यूजन का। अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि बॉडी में कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ी है, या तो कोलेस्ट्रॉल जमा हो गया है जिसकी वजह से नसें दब गई है, जिसकी वजह से खून जाकर के किडनी को नहीं मिला है, खून किडनी तक नहीं पहुंचा है। और जब खून किडनी को नहीं मिलेगा, जब खून किडनी को नहीं मिलेगा तो उस टाइम में किडनी फेल हो जाएगी, क्योंकि किडनी में खून जाना इंपॉर्टेंट है। किडनी ब्लड को छानती है, ब्लड में से वेस्ट को छानती है और उसको हमेशा खून जाना चाहिए। तो हाइपो का मतलब होता है कम और परफ्यूजन का मतलब होता है आपका जो ब्लड है वो सही से सारे सेल्स तक, सारे टिश्यूज तक नहीं फैला है। ठीक, इतना समझ में आ गया। इसके बाद आपके बॉडी में जो ब्लड है और उसके साथ क्या होती है, उसके साथ फ्लूइड भी होता है, मतलब खून के साथ पानी भी है, बहुत सारे एंजाइम्स भी है। तो जो पानी है और खून है दोनों का एक मिश्रण बहुत ही सही अनुपात में होता है। उस अनुपात में गड़बड़ी हो गया है, या तो आपको डायरिया हो जाए तो बॉडी में पानी की कमी हो जाती है, या फिर आप पानी बहुत कम पी रहे हैं तो फिर बॉडी में पानी की कमी हो जाती है, या फिर आपको उल्टी बहुत ज़्यादा हो गया तो फिर आपकी बॉडी में पानी की कमी हो गई, या फिर आपको डायबिटीज़ है तो आप बहुत बार पेशाब जाते हैं तो फिर आपकी बॉडी में पानी की कमी हो गई, या फिर आपने एक ऐसी दवा ली है जिसको हम बोलते हैं डायूरेटिक्स और इसकी वजह से पेशाब बहुत ही ज़्यादा लगता है। जब पेशाब आप बार बार करेंगे तो आपकी बॉडी में पानी की कमी हो जाएगी, तो खून बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा और फिर किडनी उसको छान नहीं पाएगा, किडनी उसको छान नहीं पाएगा, उसमें से जो गंदगी है वो भी छान नहीं पाएगा। तो यहाँ पे सारे कंडीशन है जिनकी वजह से आपकी बॉडी में खून है और साथ में पानी है, दोनों का मिश्रण सही अनुपात में था, लेकिन इन कारणों की वजह से वो जो अनुपात है वो फिर गड़बड़ हो गया। जब गड़बड़ हो गया तो क्या हो गया, गड़बड़ हो गया तो आपका किडनी अचानक से फेल हो गया, क्योंकि खून बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया। जब खून गाढ़ा होगा तो किडनी उसको फिल्टर कर ही नहीं पाएगा, और जब फिल्टर नहीं करेगा और उसके सारे सेल्स, सारे टिश्यूज तक सही से खून नहीं पहुंचेगा तो वहां पर दिक्कत हो जाएगी, अचानक से किडनी फेल हो जाएगा। 60 से 70% केसेस ऐसे ही है जिसमें किडनी में कोई भी दिक्कत नहीं है, आपको किडनी में पहले, किडनी से पहले या फिर बॉडी में कुछ अदर प्रॉब्लम होता है तभी आपको वो वाली दिक्कत हो जाती है। इसके अलावा आपके हार्ट में गड़बड़ी है, मतलब क्या है, मतलब कि आपका जो हार्ट है वही सही से ब्लड को पंप नहीं कर पा रहा है। अब खून को पहुंचना है पूरे बॉडी में, लेकिन वो किडनी तक नहीं पहुंच पा रहा है। और क्यों नहीं पहुंच पा रहा है, हो सकता है कि मायोकार्डियल इन्फार्क्शन हो। मैंने आपको बताया था कि ये क्या होता है। जब भी, भी आपके हार्ट में जो सबसे बीच वाला लेयर है उसको हम क्या बोलते हैं, मायोकार्डियल बोलते हैं। उस लेयर में गड़बड़ी होने की वजह से उस लेयर में ही खून नहीं पहुंच पाता है, जिसकी वजह से हार्ट पूरे ब्लड को, हार्ट पूरे ऑर्गन में खून नहीं दे पाता है। जब ऐसा होगा तो किडनी में भी खून नहीं जाएगा और खून नहीं पहुंच पाने के कारण किडनी अचानक से फिर फेल हो जाती है, ठीक है। या फिर आपको क्या हो जाए, chronic heart failure, congestive, sorry congestive heart failure, मतलब है कि आपको कोलेस्ट्रॉल लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई हो गया है और उस कंडीशन में आपका जो हार्ट का नस है जो कि सारे ऑर्गन्स को खून देता है वहाँ पर जम गया कोलेस्ट्रॉल और हार्ट से ही ब्लड पंप नहीं हुआ कोई भी ऑर्गन को, तो वहाँ भी कंडीशन ये है कि आपके किडनी में खून नहीं पहुँच पाएगा। साथ में आपके लंग्स में फिर ब्लॉकेज हो जाए, जिसको हम क्या बोलते हैं, पल्मोनरी, मतलब आपका इस क्या, क्या संबंधित है, इसका मतलब है पल्मोनरी का मतलब है लंग्स, मतलब फेफड़ा, और एम्बोलिज्म का मतलब है ब्लॉकेज। तो फेफड़े की नसों में जब ब्लॉकेज हो जाता है, बॉडी में कहीं भी ब्लॉकेज हो तो खून एक जगह से निकलता है और पूरे नस में ट्रांसफर होते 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 पूरा जाल बना हुआ है और उसी तरीके से आपको किडनी तक लास्ट में पहुंचता है, ठीक है। तो वहां पे जब आपके फेफड़े में ब्लॉकेज हो जाता है तो किडनी तक खून नहीं पहुंच पाता है, जिसकी वजह से आपको क्या हो जाएगा, जिसकी वजह से आपको किडनी में खून नहीं मिलेगा और अचानक से फिर किडनी फेल हो जाएगा। इतना समझ में आ गया। और साथ में अगर आपका जो खून का रफ्तार है वो फिर काफ़ी कम हो जाए, कोलेस्ट्रॉल की वजह से कम हो जाए, या फिर आपका बीपी बहुत ज़्यादा लो हो गया है उसकी वजह से कम हो जाए, आपको बहुत सारा बीमारी हो गया है, किसी को कैंसर हो गया है, किसी को बॉडी में वहाँ पे ट्यूमर हो गया है, गांठ बन गई है, बहुत से इन्फेक्शंस या फिर बीमारी ऐसा है जिसकी वजह से आपको बॉडी में दिक्कत होता है और किडनी फेल हो जाती है, या फिर आपका जो ब्लड है या फिर आपका जो ब्लड वेसल्स है, खून बहता किसमें है, खून बहता है आपके नसों में। अब वो जो नस है वो दो प्रकार की होती है, एक धमनी होता है और एक शिरा होता है। धमनी को हम क्या बोलते हैं, धमनी को हम बोलते हैं आर्टरीज अंग्रेजी में, और शिरा को हम क्या बोलते हैं, वेन्स बोलते हैं। तो वेसोडाइलेशन का मतलब क्या है कि जो आपका वेसल्स है, जो नस है, वो डायलेशन का मतलब क्या है, डायलेट हो गया है, फैल गया है। तो वो कब फैलेगा, जब आपकी बॉडी में इन्फेक्शंस हो जाएगा, जब आप एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स लेंगे, जो कि आपको बीपी हाई वाली दवा होती है ना, जिसको बीपी हाई होता है और उसको नॉर्मल करने के लिए आप जब दवा लेते हो, उससे आपका जो ब्लड वेसल्स है, जो खून का नली है, वो फिर डायलेट होता है, फैल जाता है। उन दवाओं की वजह से भी ऐसा प्रॉब्लम होता है। साथ में अगर आपका लीवर फेल हो गया है, अगर आपके बॉडी में लीवर काम नहीं कर रहा है, तो लीवर क्या करता है, सारे हार्मोन्स को, बहुत सारे हार्मोन्स को वो मेंटेन करता है, बैलेंस करता है। तो यहाँ पे हो गया हार्मोन की गड़बड़ी। जैसे ही ब्लड में हार्मोन की गड़बड़ी हो गई, अब क्या होगा कि ब्लड में भूचाल आ गया। जब ब्लड में भूचाल आया तो किडनी भी फिर उसको सह नहीं पाएगा और किडनी फेल हो जाएगा। समझ में आई ये बात? तो ये हो गया कि आपकी किडनी में दिक्कत नहीं है, किडनी में दिक्कत बिल्कुल नहीं है, किडनी से पहले दिक्कत था। अब क्या है कि अब किडनी में दिक्कत है, जिसको हम बोलते हैं इंट्रा रीनल फेलियर। क्या बोलेंगे? इंट्रा रीनल फेलियर बोलेंगे, ठीक है। इंट्रा का मतलब होता है उसके इनसाइड, उसके अंदर में। रीनल का मतलब होता है किडनी और फेलियर का मतलब होता है कि फेल हो जाना, ठीक। तो यहाँ पे 25 से 40 प्रतिशत ऐसे केसेस हैं जिसमें आपको किडनी में ही दिक्कत होता है, किडनी में सूजन हो जाए या फिर आपके किडनी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो जाए। तो क्या क्या होता है, अगर लंबे टाइम तक आपको किडनी में खून नहीं पहुंचेगा तो फिर दिक्कत हो सकता है। अब यहाँ पे देखिए, प्रोलॉन्ग्ड रीनल इस्कीमिया, इसका मतलब होता है कि बहुत अधिक समय तक, रीनल मतलब किडनी और इस्कीमिया का मतलब होता है कि आपकी बॉडी में, आपके उस ऑर्गन में ब्लड नहीं पहुंच पा रहा है, ब्लड की कमी हो गई है। तब वहां पे क्या होगा, तब किडनी फेल हो जाएगी अचानक से, क्योंकि किडनी में दिक्कत हो गया। अब क्या है, एक्यूट ट्यूबुलर नेक्रोसिस, मतलब जब किडनी में ब्लड नहीं पहुंचेगा तो उसकी सारी जो कोशिका है वो सारे कोशिका मरने लगेंगे। जब आपको खाना नहीं मिलता है तो आप क्या बोलते हो, मम्मी खाना दो, खाना दो, खाना दो। अगर आपको दस दिन खाना ना मिले तो आप वीक होंगे, आप एक महीना में आप फिर मर जाएंगे। मतलब मैं ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि आप मर ही जाओ, लेकिन ऐसे चांसेस है कि आपका पूरे सेल्स जो है वो पूरी तरह से वीक हो जाए और फिर आप अचानक से अपनी जान को गवा बैठे, क्योंकि आप भूखे थे। आपको क्या था, आपको चाहिए था खाना। अब इसका खाना क्या है, इसका खाना है ब्लड। किडनी का खाना क्या है, ब्लड है। उसको ब्लड नहीं मिला, जब उसको ब्लड नहीं मिला तो क्या होगा, उसके सेल्स मरने लगेंगे।
जिसको हम बोलते हैं नेक्रोसिस। इतना समझ में आ गया। साथ ही या तो किडनी के अंदर जो भी नसें हैं वहां पे कुछ ब्लड क्लॉट हो जाए, ब्लड इकट्ठा हो जाए, खून का थक्का कहीं भी नस में जम जाए तो वहां भी किडनी के अंदर दिक्कत हो सकता है। और कोलेस्ट्रॉल अगर होता है तो वहां भी दिक्कत हो सकता है, किडनी के अंदर ही ब्लड की क्लॉटिंग हो सकती है, क्योंकि जो कोलेस्ट्रॉल होते हैं वो कहीं भी बॉडी में जा करके फिर फंस सकता है, जिसकी वजह से सही से आपको ब्लड का सर्कुलेशन पूरे बॉडी में नहीं हो पाएगा। और यहाँ पे अगर किडनी है और उसमें ये चीज़ें हो गई तो फिर दिक्कत हो जाएगी। साथ में अगर किडनी में इन्फेक्शन हो गया, जैसे कि ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस, मतलब क्या है, ग्लोमेरुलस कहाँ पे होती है, किडनी में होता है। नेफ्रॉन कहाँ पे होता है, किडनी में होता है। बहुत से नेफ्रॉन से मिल करके आपकी किडनी बनी हुई होती है, तो वहाँ पे क्या है, सूजन हो गया है। जब सूजन होगा तो क्या होगा, जब सूजन होगा तो वहाँ पे भी आपका किडनी अचानक से फेल हो सकता है, अगर लंबे टाइम तक ये वाली दिक्कत रहे तब। सूजन कहाँ पर होता है, जहाँ पे इन्फेक्शन होता है, तो इसका मतलब है किडनी में इन्फेक्शन है और वो लंबे टाइम से है। किडनी बेचारा बर्दाश्त कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है, लेकिन लंबे टाइम से है, तो फिर दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। फिर है पाइलोनेफ्राइटिस, इसका मतलब है कि आपको किडनी में ही इन्फेक्शन हो गया है और साथ में <clears throat> हीमोलाइटिक यूरेमिक सिंड्रोम, जिसमें क्या होता है कि आपके ब्लड में ज़्यादा यू, आ, यूरिया हो गया है, उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, हीमोलाइटिक यूरेमिक सिंड्रोम बोलते हैं। और ज़्यादा आपने ब्लड को ट्रांसफ्यूज, आपके बॉडी में ट्रांसफ्यूजन हुआ है ब्लड का, मतलब आप अस्पताल में गए हैं और ब्लड चढ़वाए हैं और आपने टेस्ट नहीं करवाया। जब आप किसी दूसरे का ब्लड लेते हैं बॉडी में और उस कंडीशन में क्या होता है, आपका बॉडी उस ब्लड को जब एक्सेप्ट नहीं कर पाता है, जैसे कि आप दूसरे की गर्लफ्रेंड को एक्सेप्ट करेंगे क्या, नहीं करेंगे ना। मतलब जब तक उनका ब्रेकअप ना हो तब तक आप चाहेंगे कि हाँ वो मेरे पास है और उसके पास भी रहे, ऐसा नहीं होता ना। तो यही कंडीशन है, इसमें <laughs> हंसने वाली कोई भी बात नहीं। मैंने एग्जाम्पल्स इसीलिए दिए हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, क्योंकि ये चीज़ें आपको ज़्यादा समझ में आती है। तो अगर आपके बॉडी में ब्लड आया है, मतलब कोई लड़की आई है और उसकी हरकतें आपको अच्छी नहीं लग रही है, तो आप उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, जाहिर सी बात है। तो यहाँ भी ब्लड आपकी बॉडी में आया है, आप उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, तो क्या होगा, वहाँ पे रिएक्शन हो जाएगा, वहाँ पे एलर्जी होगी। अब जब किसी की गर्लफ्रेंड आएगी उससे ब्रेकअप करने के बाद और आपके साथ फिर वही लड़ाई झगड़े आपके साथ होंगे, तो वो क्या है, वो रिएक्शन है उसका। तो यहाँ भी रिएक्शन हो गया ब्लड का, ब्लड आपने लिया लेकिन आपका बॉडी उसको एक्सेप्ट नहीं किया, रिएक्शन हो गया, उस कंडीशन में भी किडनी फेल हो जाता है, वो भी अचानक से। अगर आप बहुत ज़्यादा दवाइयों का सेवन करते हैं या फिर नेफ्रॉन में जो चीज़ें गंदगी फैलाती, जो नेफ्रॉन के लिए अच्छी नहीं है, वो क्या है, नसेट्स। नसेट्स दवा होता है, non steroidal anti inflammatory drugs, ठीक है।
या फिर मेडिकेशंस आप बोल सकते हैं। ACE inhibitors, angiotensin converting enzyme inhibitors होता है। ये क्या है? ये एक एंजाइम है, मैंने आपको बताया था एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के लेक्चर में। जब आप ये वाली एंजाइम के अगेंस्ट दवा लेते हैं या फिर आप एमिनोग्लाइकोसाइड्स दवा लेते हैं तो उस कंडीशन में अगर लंबे टाइम से आप ये दवा ले रहे हैं तो आपकी किडनी अचानक से फेल हो जाती है। ल्यूपस हो गया है, किडनी में दिक्कत हो गई है, ल्यूपस हो गया है, प्रॉब्लम क्या है? ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है जिसमें आपका जो इम्यून सिस्टम है वो अपने ही टिश्यूज़ पे हमला बोल देता है। किडनी में जब हमला बोलेगा तो टिश्यूज़ जो है किडनी के वो फिर डैमेज होंगे, तो उस कंडीशन में अचानक से किडनी फेल हो जाता है। मल्टीपल माइलोमा, जिसमें क्या होता है मल्टीपल माइलोमा, चलिए मल्टीपल माइलोमा, इसमें क्या होगा? इसमें आपके प्लाज्मा सेल्स में दिक्कत हो जाएगी। स्क्लेरोडर्मा, जिसमें आपका जो स्किन है वो ज़्यादा हार्ड होने लगेगा। जो आपकी कनेक्टिव टिश्यू है स्किन में क्या होती है? कनेक्टिव टिश्यू होती है जो सभी चीज़ों को बांध के एक साथ रखती है। मतलब आपके घर में मम्मी और पापा होते हैं, भाई बहन में कितना भी झगड़ा हो जाए लेकिन सुलह वो करवा देते हैं। तो यहाँ पे कनेक्टिव टिश्यू है पूरे बॉडी में जो आपके सभी ऑर्गन्स को, सभी सेल्स को इकट्ठे रखती है, साथ में रखती है, ठीक। तो यहाँ पे क्या होता है? स्क्लेरोडर्मा, जिसमें आपका डर्मा का मतलब क्या होता है? डर्मिस। डर्मिस कहाँ पे होता है? स्किन में होता है। तो स्किन में मौजूद कनेक्टिव टिश्यू अगर ज़्यादा हार्ड होने लगे, टाइट होने लगे, तो उस कंडीशन को ही हम बोलते हैं स्क्लेरोडर्मा। और जब ऐसा होता है तो आपके सेल्स अंदर ऑर्गन्स में भी फिर हार्ड होने लगता है और इसकी वजह से आपका किडनी अचानक से फिर फेल हो जाएगा। मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है पढ़ने में? बहुत से लोगों को जो क्लासेस है वो बहुत ज़्यादा बोरिंग लगता है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप अगर एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे ना मेरे साथ तो आपको बहुत मतलब मज़ा आ जाएगा, क्योंकि आप साथ में हो अभी। अब क्या होगा कि स्टार्टिंग स्टार्टिंग के डेज में आपको अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन बाद में जब आपको याद होगा, जब आप क्लासेस को अटेंड करेंगे, जब आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, तो फिर आपको याद होने लग जाएगा। पहले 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 मेरे साथ भी ऐसे ही होता था, मैं पढ़ने बैठती थी, मुझे अच्छा नहीं लगता था, लेकिन एक टाइम के बाद आपको अच्छा लगने लग जाएगा। जैसे होता है ना कि कोई मूवी आप देख रहे हैं, आपको अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन आधा देखने के बाद लगता है नहीं नहीं पूरा ख़त्म ही कर देता हूँ। ऐसे ही फिर मन में फीलिंग आई कि नहीं नहीं पूरा लेक्चर मैं सुन ही लेता हूँ। बहुत से लोग बोलते हैं, बहुत से लड़कों को अच्छा नहीं लगता है, लड़कियों लड़कियों को तो अच्छा बिल्कुल नहीं लगता है, क्योंकि उनको तो पढ़ना ही नहीं है शायद। बहुत कम लड़कियां हैं जो आजकल बहुत ज़्यादा पैशनेट होती है, नहीं होती पैशनेट। क्लासेस में भी, कॉलेजेस में भी जो लड़कियां हैं वो लड़कों से ज़्यादा, आजकल मैं बोल रही हूँ, वो ज़्यादा इधर उधर थोड़ा सा ध्यान उनका भटक रहा है। बहुत हैं जो कि बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही हैं और बहुत हैं कि नहीं कर रही हैं। लड़कों में भी सेम चीज़ है, बहुत है कि जो कर रहे हैं, बहुत हैं जो नहीं कर रहे हैं, और दोष सिर्फ आप किस्मत को देते हैं। पहले आप मेहनत तो कीजिए, समय मुझे पता है कि समय कम है, लेकिन आपको खुद से लड़ना होगा। पहले आप खुद को समझाइए कि क्या आप खुद को इस काबिल समझते हैं कि आप वो चीज़ कर पाएँ, आप काबिल नहीं समझते हो, आप खुद को ही काबिल नहीं समझते हैं, आप खुद को ही सपोर्ट नहीं करते हैं। मेंटली आप खुद को सपोर्ट कीजिए, तब देखिए कि आप एक्शन भी लेंगे साथ में। अब क्या है कि पोस्ट renal failure, इसका मतलब है कि किडनी में प्रॉब्लम था, अब किडनी से बाहर क्या-क्या दिक्कत हो सकता है जिसकी वजह से आपका किडनी अचानक से फेल हो सकता है। तो किडनी में अगर स्टोन बन गया हो या फिर अगर आपके यूरिनरी ट्रैक में, देखिए किडनी ऐसी होती है, ठीक है, अब यहाँ से ये है यूरिनरी ट्रैक, ये है आपका ब्लैडर और ये है आपका यूरेथ्रा, ये है आपका यूरेथ्रा, ये है आपका पेशाब की थैली, ये है आपका ब्लैडर, मतलब सॉरी ये है आपका यूरेटर, जो आपका पाइप है वो है यूरेटर। तो किडनी में दिक्कत है हमने पढ़ लिया, ठीक है। अब किडनी के बाहर क्या क्या प्रॉब्लम होता है, तो यहाँ पे क्या है, कैंसर हो जाए अगर इस पाइप में या फिर इस ब्लैडर में या फिर यहाँ पे पेशाब करने के रास्ते में, तो दिक्कत हो सकता है, किडनी फेल हो सकता है, क्योंकि आपका जो कैंसर है वो फिर ऊपर की तरफ या फिर इन्फेक्शन जो है वो फिर ऊपर की तरफ जाएगा ही जाएगा, ठीक है। या फिर मेडिकेशंस, बहुत सारे मेडिकेशंस ऐसे होते हैं, दवाइयाँ ऐसी होती है एलोपैथी की, अगर आप लंबे टाइम तक लेंगे तो आपकी किडनी फेल हो सकता है। सिर दर्द की जो दवाई आप लेते हैं या फिर जो कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स आप लेते हो उसकी वजह से किडनी फेल हो सकता है अगर आप लंबे समय तक हेवी डोजेस में इसको कंज्यूम करेंगे तो। ब्लैडर स्टोन क्या होता है, मतलब आपकी पेशाब की थैली में अगर स्टोन हो जाए उसी को हम क्या बोलते हैं, ब्लैडर स्टोन बोलते हैं। तो अगर स्टोन यहाँ पे है तो भी आपका किडनी अचानक से फेल हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शंस हो जाती है, गंदगी बॉडी से बाहर नहीं निकल पाता है, ठीक है। इनलार्ज प्रोस्टेट, अब प्रोस्टेट कहाँ पे होता है, मेल्स के पास होता है, मतलब पुरुषों के पास प्रोस्टेट ग्लैंड होते हैं, फीमेल के पास नहीं होता है। इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। प्रोस्टेट ग्लैंड क्या होता है, प्रोस्टेट ग्लैंड आपका यहाँ पे देखिए, अगर कोई मेल है तो ये आपका यूरिनरी ब्लैडर है, यूरिनरी ब्लैडर पेशाब की थैली, और उसके बगल में छोटा सा प्रोस्टेट ग्लैंड है, उसके बाद जाकर के पेनिस होता है। तो प्रोस्टेट ग्लैंड अगर आपका एज ज़्यादा होते रहता है, होते रहता है, होते रहता है, क्योंकि हम तो जिंदा है, हम हर साल बड़े हो रहे हैं, तो जब एज आपका होगा तो प्रोस्टेट ग्लैंड की साइज़ भी बड़ी होने लगती है। उस कंडीशन में अगर आपका प्रोस्टेट ग्लैंड काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाए, उसमें कुछ फ्लूइड भर जाए, पानी भर जाए, या फिर उसमें कुछ इन्फ्लामेशन हो जाए, उसमें सूजन हो जाए, उसमें उन्हें इन्फेक्शन हो जाए, उस कंडीशन में आपने अगर ध्यान नहीं दिया तो अचानक से किडनी फेल हो जाएगा, आपको समझ में बिल्कुल नहीं आएगा। साथ में अगर ब्लड क्लॉट कहीं पे भी हो जाए किडनी के बाहर तो भी दिक्कत हो सकता है। साथ में अगर ब्लैडर में कैंसर हो जाए तो दिक्कत हो सकता है, या फिर आपके ब्रेन में दिक्कत हो जाए, ब्रेन सिग्नल दे रहा है कि यहाँ पर आपको पेशाब की जो थैली है वो फिर भर गया है, अब यहाँ से यूरिन को बाहर निकलना है। लेकिन दिक्कत क्या होता है कि बहुत से लोग पेशाब को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, कभी-कभी वो ब्रेन का प्रॉब्लम होता है, ब्रेन सही से इसको कंट्रोल नहीं कर पाता है, या फिर मसल्स यहाँ पे ब्रेन उसको सही से कंट्रोल नहीं कर पाता है, मसल्स को ब्रेन अच्छे तरीके से मैनेज नहीं कर पाता है। तो आपकी जो ब्लैडर है वो तो भर गई, लेकिन जो पेशाब है, आप कहीं पब्लिक की पब्लिक प्लेस पे हो, ठीक है, आप कहीं बस में बैठे हुए हो, आपको लगा आपको यूरिन को पास करना है और उस टाइम में आपको कंट्रोल करना है, आपसे कंट्रोल होगा ही नहीं, आपको पैंट में हो जाएगा। तो इस कंडीशन को ही हम बोलते हैं कि न्यूरोलॉजिक डिसऑर्डर हो गया है, जिसमें आपका जो ब्लैडर है वो आपके कंट्रोल में नहीं है, जैसे आप अपने मम्मी और पापा के कंट्रोल में बिल्कुल नहीं हो। ऐसा होता है कि नहीं होता? लेकिन गर्लफ्रेंड के आप कंट्रोल में हो, ऐसा भी होता है। मम्मी और पापा के आप कंट्रोल में नहीं है, लेकिन आप किसी और के कंट्रोल में हो। और आप भी मम्मी और पापा के आप कंट्रोल में नहीं हो, लेकिन आप अपने बॉयफ्रेंड के कंट्रोल में हो। वो जो कह रहा है वहाँ नहीं जाना है, आप बिल्कुल वहाँ नहीं जाओगे। वो कह रहा है इधर नहीं जाना है, आप नहीं जाएंगे। मम्मी कह रही वहाँ बिल्कुल नहीं जाना है, मैं तो जाऊंगी, मैं तो ये करूंगी। लड़कों का भी सेम हाल यही होता है, मम्मी बोल दी, पापा बोल दिए वहाँ नहीं जाना है, बाइक लेकर के कहीं घूमने नहीं जाना है, आप जाओगे ही जाओगे, चाहे घर में लड़ाई क्यों ना हो जाए, क्योंकि गर्लफ्रेंड ने बुलाया ना तो आपको तो जाना पड़ेगा। आप पढ़ रहे हो लेकिन आपको फ़ोन आया, आपको तो बात करना है, आप जाएंगे ही जाएंगे बाहर। तो ये सब चीज़ नहीं करना है, बिल्कुल नहीं करना है। करना है लेकिन टाइम निकाल के कीजिए आप, पढ़ने के टाइम में बिल्कुल नहीं चलेगा ये सब चीज़। तो इसी चीज़ को हम बोलते हैं न्यूरोलॉजिक डिसऑर्डर्स, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब देखिए अब क्या हुआ, अब है रिस्क फैक्टर। क्या क्या ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं जिनकी वजह से ये सारे कंडीशंस आते हैं, क्या क्या होता है। सबसे पहला, अगर आपका एज होते जा रहा है तो आपकी बॉडी में प्रॉब्लम्स आएंगी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको अपनी डाइट को अच्छे से मेंटेन करना है, आपको स्ट्रांग रहना है। या फिर कहीं पे ब्लॉकेज हो जाए, किसी को डायबिटीज़ है तो आपको अचानक से किडनी फेल हो सकता है, किसी का हाई बीपी है तो किडनी फेल होने के चांसेस हो सकते हैं, किसी को लीवर में प्रॉब्लम है तो आपके किडनी फेल होने के चांसेस अचानक से बन सकता है। अगर आपको किडनी में कोई डिजीज़ है या फिर आपका हार्ट फेल हो गया है या फिर हो रखा है और आपको ऐसे चांसेस है कि एक दोबारा और झटके आ जाएंगे, तो उस कंडीशन में आपको चांसेस रहते हैं कि आपका किडनी अचानक से फेल हो जाए। अब जब अचानक से किडनी फेल होता है, acute renal failure, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में मैंने लिखा है, अचानक से जब किडनी फेल होता है तो फेजेस होते हैं। सबसे पहले ऑनसेट और इनिशिएशन फेज होता है जिसमें आपकी किडनी फेल नहीं हुई है, लेकिन उस टाइम में जब भी फेल होता है उस टाइम में जब आप एक्शन लेते हैं तो फिर किडनी ठीक हो जाती है। दूसरा है ओलिगूरिक फेज, जिसमें अचानक से क्या होता है कि किडनी में कुछ ना कुछ गड़बड़ी हो गई और आपको अच्छा बिल्कुल नहीं लग रहा है और पेशाब बहुत आना कम हो जाएगा। लगभग हम मानते हैं कि थर्टी एम एल से भी आपको कम पेशाब आएगा एक दिन में। इसका मतलब है कि जो आपकी किडनी है वो फिर आपके पेशाब को नहीं छान रही है, किडनी फेल होने की स्थिति पे है, या फिर अचानक से किडनी फिर फेल हो गया है। उसके बाद अगर आपने एक्शन लिया तो होता है रिकवरी फेज, जिसमें आपका जो किडनी है वो फिर ठीक होने लग जाता है। उसके बाद डायूरेसिस फेज होता है, जिसमें आप बहुत ज़्यादा पेशाब करते हैं या फिर आप पेशाब ज़्यादा करेंगे क्योंकि किडनी अब तक आपके यूरिन को छान नहीं रही थी, अब छान रही है। तो ये सारे फेज होते हैं जिससे एक पेशेंट गुजरता है, ठीक है। तो अब क्या होता है कि अब आपको लक्षण क्या क्या देखने को मिलेंगे जिससे आप पहचान पाए कि हाँ अचानक से किडनी फेल हो सकता है, मैं कैसे पहचानूंगा, मैं कैसे पहचानूंगी। अब कैसे पहचानना है, अचानक से आप बहुत ज़्यादा बीमार हो जाएंगे या फिर आपको उठना बैठना चलना फिरना बिल्कुल मुश्किल हो जाएगा। दूसरा क्या है, दूसरा है कि बहुत ही कम आप यूरिन को पास करेंगे, पेशाब आपको नहीं लगेगा, लगभग ना के बराबर। आपका जो पेशाब होगा बहुत ही गाढ़ा रंग का होगा, साथ ही उसमें से झाग आएगा और ऐसा लगेगा कि उसमें क्या है, उसमें बुलबुला आ रहा है, ठीक। साथ में आपकी जो स्किन है और जो आपका म्यूकस मेम्ब्रेन है वो बहुत ज़्यादा सूखेगा। इसका मतलब क्या कि मुंह बहुत ज़्यादा सूखेगा, स्किन बहुत ज़्यादा सूखने लगेगा, तो डिहाइड्रेशन की वजह से ऐसा होता है। एजोटेमिया हो जाएगा, मतलब है कि आपके ब्लड में यूरिया और जो गंदगी है जिसको हम क्या बोलते हैं, नाइट्रोजनस कंपाउंड बोलते हैं, जो कि आपकी बॉडी में एक तरह से वेस्ट होता है, ये ज़्यादा रहेगा ब्लड में, जिसकी वजह से उस कंडीशन को हम क्या बोलेंगे, एजोटेमिया बोलेंगे। या फिर आप बहुत ज़्यादा कम पेशाब करेंगे और या फिर ना के बराबर आप पेशाब करेंगे, जब आपको कम पेशाब आएगा उसको हम बोलेंगे ओलिगूरिया, और जब बिल्कुल नहीं आएगा, पूरा दिन खत्म हो गया, आपको पेशाब आ नहीं रहा है, उसको हम क्या बोलेंगे, एनूरिया बोलेंगे उसको, ठीक है। तो ये सारे कंडीशंस आ जाते हैं। हाथ और पैरों में आपको स्वेलिंग हो जाएगा, पानी भर जाएगा आपके पैरों में, आपके घुटनों में और साथ में एंकल और फीट में, इन सब में पानी भर जाएगा, आपको लगेगा कि सूजन है। आपका बीपी हाई हो जाएगा, आपका हार्ट रेट बहुत ज़्यादा हाई रहेगा, आपको कमर के पास बहुत ही तेज दर्द महसूस होगा जिसको हम बोलते हैं फ्लैंक पेन, साथ में सांस लेने में नहीं बनेगा, आप जल्दी जल्दी सांस लेंगे, आपको सांस लेने में फिर दिक्कत होगी, आपके बॉडी में मेटाबॉलिक एसिडोसिस हो जाएगा। इसका मतलब है कि आपकी बॉडी के अंदर का जो पीएच है वो फिर गड़बड़ हो जाएगा। आपको ऐसा लगेगा कि आपको हल्का फुल्का चक्कर आ रहे हैं, साथ में खून की कमी हो जाती है, आपके बॉडी में जो प्लेटलेट है वो भी सही से काम नहीं कर रहा होता है, मतलब प्लेटलेट्स में भी अब गड़बड़ी हो गई है, अब किडनी फेल होने वाला है, बॉडी में सारे गड़बड़ चीज़ें हो रही है, आपको पहचानना है। जब भी आप सुबह सुबह सो करके उठेंगे या फिर पूरा दिन आपको ऐसा लगेगा कि आप बहुत ज़्यादा वीक है, आप अंदर से ठीक नहीं है, ऐसा आपको महसूस होगा, थकावट हमेशा रहेगा और साथ में आपके पेट में दिक्कत रह सकता है, आपको भूख कम लगेगा, आपको उल्टी करने का मन करेगा, उल्टी जैसा आपको मन होगा, या फिर आपको कब्ज बहुत ज़्यादा होगा, सर में दर्द रहेगा, आप बहुत चिड़चिड़ाहटपन से आप गुजरेंगे या आपको कुछ भी चीज़ अच्छा नहीं लगेगा। ये सारे कंडीशन, सारे सिम्टम्स आपको देखने को मिलते हैं। अगर आप मतलब अगर आप नज़दीक है अचानक से किडनी फेल होने के, तब अब ऐसा हो गया है, अब आपको ऐसा लगा है कि लक्षण आपको आ रहे हैं, अचानक से किडनी फेल होने वाला है, तो आपके पास अगर कोई पेशेंट आएंगे तो डायग्नोसिस यानी कि आप क्या-क्या चीज़ें करेंगे, आप कुछ चीज़ कर सकते हैं, ब्लड टेस्ट करेंगे, ब्लड में हम देखेंगे कि उसमें वेस्ट है कि नहीं है, उसमें यूरिया का मात्रा कितना है, वेस्ट का मात्रा कितना है, उस सभी चीज़ों को हम देखेंगे। यूरिन टेस्ट करेंगे, यूरिन में जो चीज़ें हैं, क्या-क्या चीज़ बाहर जा रहा है बॉडी से, जितना भी यूरिन है हम उसको देखेंगे, साथ में हार्ट को हम अच्छे से देखेंगे जिसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ताकि हार्ट रेट, हार्ट बीट आपका सही है या फिर नहीं है, हार्ट में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है, या फिर लास्ट में कैंसर है या फिर नहीं है, कुछ भी दिक्कत है, इन्फेक्शन है या फिर नहीं है किडनी में। हम किडनी की बायोप्सी करते हैं जिसमें हम किडनी के एक टुकड़े को काट करके माइक्रोस्कोप के अंदर देखते हैं। अब हमने कर लिया जांच, जांच के बाद अब हमको करना है इलाज।
जो भी पेशेंट है उसको हम इलाज क्या क्या चीज़ से करेंगे, मैनेजमेंट हम करते हैं। तो मैनेजमेंट में सबसे पहला मैनेजमेंट क्या है, फार्माकोलॉजिक थेरेपी, जिसमें हम दवाइयाँ देते हैं। दवाइयों में सबसे पहले हम ध्यान रखेंगे कि हम एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स देंगे, मतलब पेशेंट का अगर बीपी हाई है तो हम ये वाली ड्रग्स देंगे जिसको मतलब बीपी अगर हाई है तो उसको रिड्यूस कर सके, उसको कम कर सके। दूसरा, हम डोपामिन का लो डोज देंगे ताकि हम उसके जो भी नस है, अगर ब्लॉकेज है किडनी में, उसको हम डायलेट कर पाए। तीसरा, हम डायूरेटिक थेरेपी देंगे जिसमें पेशेंट को पेशाब नहीं हो रहा है तो पेशेंट को पेशाब हो, इसके लिए हम क्या देंगे, फ्यूरोसेमाइड या फिर मैनिटोल के साथ हम डायूरेटिक थेरेपी दे सकते हैं। और साथ में पेशेंट की बॉडी में जो आपकी पोटेशियम है, सोडियम है, ये काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, बॉडी से आपके ब्लड में सब चीज़ गड़बड़ हो गया है तो पोटेशियम, सोडियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, ये सब का जो लेवल है वो काफ़ी गड़बड़ हो गया है। तो जब पोटेशियम का लेवल बहुत ज़्यादा हाई होता है तो हम उसको बोलते हैं हाइपरकैलेमिया। तो सोडियम पॉलीस्टीरीन सल्फोनेट हम देंगे ताकि बॉडी में उन सब चीज़ों को बैलेंस हम कर पाए, ठीक है। या फिर अगर इन्फेक्शन है पेशेंट को तो हम एंटीबायोटिक्स देंगे, और साथ में अगर पेशेंट को झटके आ रहे हैं क्योंकि बॉडी में पोटेशियम, कैल्शियम, सोडियम, मैग्नीशियम सब चीज़ों की गड़बड़ी हो रही है, ठीक। तो जब गड़बड़ी होती है तो आपको झटके भी पड़ सकते हैं, मतलब आपको सीजर्स भी होगा, मिर्गी भी आ सकता है। तो हम एंटी कन्वर्जेंट्स ड्रग्स देंगे अगर किसी को मिर्गी के चांसेस हमें दिख रहा है कि हाँ उसको मिर्गी आ जाएगा, तो उस कंडीशन में हम ये दवाइयाँ देंगे। दूसरा, उसके बॉडी में पानी बहुत कम हो गया, जैसा कि मैंने बताया कि ब्लड और पानी का जो मिश्रण है वो कम हो गया, तो उसको हम ठीक करने के लिए क्या देंगे, उसको हम इंसुलिन देंगे, ग्लूकोज देंगे, कैल्शियम ग्लूकोनेट देंगे और साथ में डायलिसिस भी कर सकते हैं। न्यूट्रिशनल थेरेपी में मतलब खाने पीने में हम क्या देंगे, हम हाई कैलोरीज देंगे पेशेंट को, लेकिन प्रोटीन हम कम देंगे, सोडियम हम काफ़ी कम देंगे और पोटेशियम भी हम कम देंगे क्योंकि बॉडी में ऑलरेडी इसकी मात्रा अधिक है, ठीक है। अब हम लास्ट में डायलिसिस कर सकते हैं, तो जब हमको लगता है कि कोई चीज़ काम नहीं आ रही तो हम डायलिसिस करेंगे, उसके बॉडी से वेस्ट को निकालेंगे ताकि पेशेंट जो है वो हमारा जिंदा बच जाए। तो सारे चीज़ों को हम करेंगे। इसके अलावा भी कल मैं आपको पढ़ाऊंगी कि जब लंबे टाइम से किडनी में दिक्कत होता है तो आपको लंबे टाइम के बाद किडनी फेल कैसे होता है। आज हमने क्या पढ़ा कि अचानक से किडनी फेल कैसे हो गया। कोई भी दिक्कत है आप मुझसे telegram पे पूछ सकते हैं। डू you know series आपको देखना चाहिए, एप्लीकेशन Alka Medical Classes पे वो मौजूद है और जा करके आप उसको परचेज कर सकते हैं। 299 का है और मैं बोलूँगी कि आपको कोई प्रेशर नहीं है, लेकिन आपको जानना चाहिए, आपके फ्यूचर के लिए, आपके खुद के बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कोई भी डाउट होता है आप पूछे, साथ में कोई भी कमेंट्स करते हैं उसको सोच समझ के कीजिए क्योंकि मुझे भी हर्ट होता है। आप मेरी सिचुएशन को समझें क्योंकि जो मैं आपको बताती हूँ वो सिलेबस के बाहर नहीं होता है, किताबों में ये चीज़ें हैं, हम मेडिकल लाइन से हैं और मैंने आपको बड़ी ही गंभीरता से सारी चीज़ों को बताया है। मैंने कभी भी हंसी मजाक में कोई चीज़ का मजाक नहीं बनाया, किसी ऑर्गन के बारे में, किसी पार्ट्स के बारे में मैंने कुछ हंसी मजाक नहीं किया। मैंने एक एजुकेशन के माध्यम से ही आपको बताया है कि हाँ ये चीज़ें होती है, ये चीज़ें आपके पास है, आपको जाननी चाहिए, क्योंकि अब जो अभी का जो समय चल रहा है इसमें आपकी बॉडी में कब क्या दिक्कत हो जाए आपको नहीं पता चलेगा, आपको बिल्कुल नहीं पता चलेगा। और जो मेडिकल के छात्र हैं उनके लिए ये जानना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब मेरी बात से सहमत होंगे और अगर आप बोलेंगे तो मैं फेसबुक पर लाइव आऊँगी, क्योंकि आप बोलते हैं कि हमेशा कुछ ना कुछ डाउट होता है, कुछ दिक्कत होता है, बहुत सारे कन्फ्यूजन्स है आपको, तो कांटेक्ट कैसे कर पाए, जो फेस टू फेस आप बात कैसे कर पाए, तो लाइव मैं आऊँगी फेसबुक पे, अगर आप बोलिएगा तो, तो आप कमेंट्स करके बताइए कि मैं लाइव आऊँ या फिर ना आऊँ। लोग जितने होंगे उसके हिसाब से हम फिर डिसाइड करेंगे। Thank you so much.